Hello friends, welcome to our new video of Chalet Hotels Limited. तो फ्रेंड्स, Chalet Hotels में हमें बहुत ही बड़ी गिरावट देखने को मिली है हमारे लास्ट ट्रेडिंग से में, जहाँ पे 14.37% की गिरावट हमें देखने को मिली। यहाँ पे आप देख सकते हो कि उस पर्टिकुलर डे का हाई था 279 और जो सेशन था वो क्लोज हुआ है 244 पे, जो कि ऑलमोस्ट 14.37 डाउन है, लेकिन लो बनाया था 239 जो कि मोर देन 15% डाउन है। तो यहाँ पे अगर हम एक रिपोर्ट देखेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हो Chalet Hotels Limited leads loser in a group. तो फ्रेंड्स, ना ही Chalet Hotels बल्कि इंडियन होटल्स में भी जो है, इंडियन होटल्स लिमिटेड में भी ऑलमोस्ट 11% से ऊपर की गिरावट देखने को मिली। और ये सब same across all the shares तो हुआ ही है गिरावट, लेकिन होटल इंडस्ट्रीज़ के जितने भी शेयर्स थे उन सब में गिरावट देखने की, देखने को मिली। तो रीजंस क्या थे फ्रेंड्स उसके पीछे? सिंपल रीज़न ये था कि जो कोरोना का नया वेरिएंट आ रहा है, ऐसा बोला जा रहा है कि वो डेल्टा से भी ज़्यादा डेंजरस है और उसी की वजह से जो है इतनी ज़्यादा गिरावट देखने को मिल रही है। और हमें ऑलरेडी हमने 2019 के पैंडमिक में देखा है, अगर पैंडमिक सिचुएशन फिर से ख़राब होती, लाइक सिचुएशन वाइज फिर से आती है और जो कोरोना के केसेस है वो अगर कुछ ज़्यादा बढ़ते हैं तो सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट जो है होटल इंडस्ट्रीज़ पे डेफिनेटली होगा। तो उसकी वजह से हमें जो है इतना ज़्यादा गिरावट देखने को मिला है पर्टिकुलरली होटल्स से रिलेटेड जितने भी शेयर्स है उनमें। और आने वाले दिनों में भी हम शायद देख पाएंगे थोड़ा बहुत और जो है गिरावट, क्योंकि अभी लेटेस्ट update क्या है वेरिएंट को लेके, उसके ऊपर बहुत से न्यूज़ निकल के आ रहे हैं कि बहुत सी अफ्रीकन कंट्रीज़ है जिनको बैन किया गया है ट्रैवलिंग से और उसके लिए। तो बहुत इम्पोर्टेंट है ये आने वाला वीक, बहुत क्रूशियल रहेगा कि यहाँ से आगे मार्केट किस तरीके से रिएक्ट करता है। तो आने वाले आ, कुछ दिनों में जो नेक्स्ट वीक के ट्रेडिंग डेज रहेंगे, मुझे लगता है कि हम ऑब्जर्व कर सकते हैं कि क्या फ्लो मार्केट में आ रहा है, किस तरीके का वॉल्यूम आ रहा है और नया जो वेरिएंट आ रहा है उसके ऊपर क्या लेटेस्ट अपडेट्स है। तो यही सारी डिटेल्स है फ्रेंड्स जो Chalet Hotels के गिरावट में जो है रीज़न थी। अगर आपको कोई भी लेटेस्ट update चाहिए Chalet Hotel से रिलेटेड तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आपको जो है ऑन टाइम इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thank you for watching this video and please subscribe my channel.